आज बनाएंगे बर्गर पपोड़ा की रेसिपी रमजान स्पेशल में ये मेरे पास एक कब बेसन है और ये दो तीन अदद बड़े आलू ये थे मैंने जिनको गोल गोल सलाइस में काट लिया ये देखिए अंडे बॉयल किये थे इनको इस तरह से काटा है गोल के माटर लिय हिनकी बिचे कौर पीस किया है अब या बेसन में हम डालेंगे 1.5 टी स्पून पिस्सिवी मिरच हाफ टी स्पून काली मिरच डालेंगे अब नमक हाफ टी स्पून शिकन पॉडर डालेंगे लिए रयजान के करेब इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसको अब गोलेंगे इस तरह से हम एक आलू लेंगे इसके उपर एक टिमाटर रखेंगे फिर एक अंडा और उसके उपर रखेंगे शिम्ला मिर्च और फिर इसके उपर से एक आलू रखेंगे यह हमारा बर्गर पकोड़ा इसको ह कि इसको तूद पीच से इस तरह से जोड़ेंगे हम यह देखिए अब इसको फ्राइ करेंगे और जर्ण हो चुका है हमारा यह इस तरह से रखने हैं सारी सी तरह से फ्राइ करने हैं अब बर्गर प्रकोड़े सारे फ्राइ उचके हैं प्राइ कीजिए अब बहुत मज़दार बनते हैं इंशाला फिर एक और रसी पी ते साथ मिलेंगे अलाह आप लोगा उलाह जब जडिया लोगे और धर वी तरह से उलत आप Mm